नमस्कार दोस्तों, फाइनली वो डे आ गया है जिस पे हम काफ़ी टाइम से बातचीत कर रहे थे। पूरे मार्केट में जो जो पार्टिसिपेंट हैं सभी बात कर रहे थे। वो दिन आज का 23 जुलाई किसका था, आज बजट का दिन था, ठीक है। तो क्या-क्या हाईलाइट रहे बजट से रिलेटेड, वो भी stock market से रिलेटेड हम बात करेंगे। देखिए काफ़ी सारी चीज़ें बताई गई हैं, कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर, डिफेंस, एग्रीकल्चर, ठीक है, कुछ कुछ बेरोज़गारों के लिए भी नई नई चीज़ें लाई गई हैं, तो उन सब पे फिर बाद में बात करेंगे। हम हम क्योंकि ज़्यादा फोकस्ड हैं stock market को लेके, तो मार्केट से रिलेटेड जो उसमें बजट में आया उसके कुछ की पॉइंट जो हैं, हाईलाइट्स हैं, वो उनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो stock market में आज आपने अगर देखा होगा तो काफ़ी जो है हमें मार्केट जो है डाउन देखने को मिला था, ठीक है। तो ऐसा क्या हुआ था, ठीक है, तो उस चीज़ के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आपको पता ही होगा ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग मार्केट में दो तरह की चीज़ें होती हैं, ठीक है। कुछ लोग ट्रेड करके पैसा कमाते हैं, कुछ लोग इन्वेस्ट करके, लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करके। तो यहाँ पे पहले से टैक्स तो लगता ही था, लेकिन अब चाहे ट्रेडिंग करो चाहे इन्वेस्टिंग करो, दोनों जगह पे जो है टैक्स इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। तो आइए उसी टैक्स के को मतलब जान लेते हैं कि कितना कितना इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। अगर आपने निफ्टी अगर आज देखा होगा तो अचानक से एकदम, अगर आप देखें स्पीच से पहले नॉर्मल चल रहा था, और जैसे ही निर्मला सीतारमन जी की स्पीच stock market से रिलेटेड जो है उन्होंने बात करना स्टार्ट करी, तो वहीं पे एक गंदा फॉल हमें देखने को मिल गया और उसके बाद रिकवरी हुई और मार्केट जो है एक न्यूट्रल पॉइंट में यहाँ पे फंसा रह गया, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो मार्केट एकदम यहाँ पे न्यूट्रल है आज, और ये जो एक क्रैश जैसी सिचुएशन आई थी stock market की जब न्यूज़ आई थी टैक्स बढ़ने की, उसके बाद ये यहाँ पे बढ़ भी गई, ठीक है। तो आइए जान लेते हैं तो ऐसा क्यों हुआ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ट्रेडिंग। ट्रेडिंग में सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, जिसे हम एस टी टी भी कहते हैं, ये बढ़ाया गया है, ठीक है। लेकिन नॉर्मल के लिए नहीं, एफ एन ओ सेक्शन जैसे कि सेबी और फाइनेंस मिनिस्टर भी कह रहे थे कि एफ एन ओ में लोगों का जो रुझान है ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। लोग नॉर्मल इक्विटी ट्रेडिंग से ज़्यादा एफ एन ओ में पैसा गंवा रहे हैं, ठीक है, ज़्यादा पैसा गंवाया जा रहा था एफ एन ओ में, ठीक है। तो उसी को रोकने के लिए सरकार ने क्या किया है, एस टी टी रेस कर दिया है एफ एन ओ सेगमेंट का, ठीक है। तो एफ एन ओ सेगमेंट का पहले भी चार्जेस लगते थे, तो आप देख लेते हैं कितने चार्जेस बढ़ गए हैं। तो ऑप्शंस में, ऑप्शंस में एस टी टी पहले लगता था zero point zero six two five और अब लगेगा ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट, ठीक है, वो भी ऑप्शन प्रीमियम का। अगर हम फ्यूचर्स का देखें, फ्यूचर्स में zero point zero one two five percent लगता था और अब कितना हो गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट। तो ऑब्वियसली चार्जेस जो हैं हमें यहाँ बढ़ते हुए देखने को मिल गए हैं एफ एन ओ सेगमेंट के लिए, ठीक है। तो एफ एन ओ ट्रेडिंग करना है, एफ एन ओ जो भी करता है उनके लिए आ, कोई फ़र्क पड़ा? लोग सोच रहे होंगे कि अरे चार्जेस बढ़ा दिए एफ एन ओ में, तो सच बताऊं कोई चार्जेस इतने ज़्यादा नहीं बढ़े हैं। क्यों? क्योंकि अभी बजट से पहले जो मार्केट में खबर चल रही थी कि तीस परसेंट तक जो है यहाँ पे एफ एन ओ में जो है टैक्स बढ़ जाएगा, ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, सिर्फ हल्का सा ही बढ़ा है, जो कि एफ़ एन ओ वाले तो इन्हें आराम से दे देंगे, इस इतना नहीं बढ़ा, तो एफ़ एन ओ वालों के लिए तो ये कोई इतनी बुरी खबर है भी नहीं, ठीक है। अब हम चलते हैं जो इन्वेस्ट करते हैं, जो डिलीवरी लेते हैं ना शेयर की, जैसे स्विंग हो गया या फिर आप कह सकते हैं पोजिशनल ट्रेडिंग हो गया, तो उनके लिए क्या है, उन पे क्या लगता है, मतलब जो एक साल के भीतर ही भीतर अपनी जो, जो पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ कर देते हैं, तो उनके लिए लगता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, क्योंकि वो शॉर्ट टर्म में ही जो है अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर देते हैं। तो शॉर्ट टर्म गेन टैक्स हमें यहाँ देखने को मिल गया है। पहले कितना लगता था यहाँ पे, पहले लगता था पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट लगता था, अब इन्होंने क्या कर दिया, सीधा इसे हाई कर दिया बीस परसेंट। तो यहाँ पहले पंद्रह लगता था, अब यहाँ पे इन्होंने कर दिया है बीस परसेंट। तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म कैपिटल जो कैपिटल गेन टैक्स है वो पंद्रह से यहाँ पे बीस हो गया है, ठीक है। अब शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की बात आ गई, अब हम चलते हैं लॉन्ग टर्म पे। तो लॉन्ग टर्म जो इन्वेस्ट करते हैं, मतलब एक साल से ज़्यादा के लिए जो भी होल्ड करते हैं अपने शेयर्स को, तो उन पे लगता है long term capital gain tax, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो टैक्स है उसमें क्या हुआ है, वो पहले तो दस था, ठीक है, अब कितना हो गया है, दस से बढ़ के हो गया है बारह पॉइंट पाँच, ठीक है। तो यहाँ भी अगर आप देखेंगे ten to twelve point five यहाँ पे हो गया है S T S T C G, ठीक है। Sorry sorry S T C G तो पंद्रह से बीस हुआ शॉर्ट टर्म वाला, और लॉन्ग टर्म वाला कितना हुआ, लॉन्ग टर्म वाला हो गया दस से बारह पॉइंट पाँच परसेंट। तो दोस्तों ये कुछ इम्पोर्टेंट खबर रिलेटेड टू इन्वेस्टिंग थी, जिसमें कि हमने शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में भी इंक्रीमेंट देखा, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में भी इंक्रीमेंट देखा, और जो ट्रेडिंग होती है बेसिकली फ्यूचर एंड ऑप्शन की यहाँ बात हो रही है, उसमें भी हमें यहाँ पे security transaction tax S T T इन सब में भी इंक्रीमेंट देखने को मिला है, ठीक है। तो ये बजट की कुछ की हाईलाइट पॉइंट है जिसकी वजह से आज मार्केट में एक सडन जो है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सडन एक ब्रेक आया और काफ़ी तीन सौ चार सौ पॉइंट यहाँ पे मार्केट गिर गई, ठीक है। उसके बाद ये इत देखा तो ट्रेडिंग पे एफ एन ओ पे इतना फ़र्क पड़ेगा नहीं इन टैक्सेस का, क्योंकि कम टैक्सेस है, मार्केट में बात चल रही थी तीस तीस परसेंट तक की, तो इसी वजह से ये रिकवरी भी हमें देखने को मिल गई। एक और पॉइंट है वैसे रिकवरी का, वो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर पा रहा हूँ, वो आगे जाके बता दूंगा, क्योंकि कॉरपोरेट टैक्स को रिड्यूस कर दिया जाए, जो वो भी फॉरेन कंपनी का चालीस से पैंतीस कर दिया गया है, ठीक है, जिस वजह से ये बड़े प्लेयरों के लिए अच्छी बात थी। तो इसी वजह से यहाँ हमें मार्केट में एक जो ये जो क्रैश आया था उसकी रिकवरी देखने को मिल गई। कॉरपोरेट टैक्स जो है फॉरेन कंपनीज़ का वो डिक्रीज़ कर दिया, फोर्टी टू थर्टी फाइव कर दिया था, तो इसी वजह से हमें जो है मार्केट में आज रिकवरी पूरी देखने को मिल गई। तो दोस्तों यही कुछ की हाईलाइट पॉइंट थे जो कि बजट से रिलेटेड थे, और जो भी बजट था हम stock market से रिलेटेड हमने वो यहाँ पे सारा कवर कर दिया है, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें हैं जिस और भी सेक्टर जैसे इंफ्रा ये सब, इन सब में भी और एलोकेशन बढ़ा है, उसकी वीडियो हम दूसरी बनाएंगे। ये सिर्फ और सिर्फ बेसिक हमने बनाई थी stock market के लिए, stock market में क्या-क्या जो है यहाँ पे टैक्सेस लगाए गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों धन्यवाद। आप यहाँ तक अगर वीडियो के लिए रुके पड़े हैं तो आपने प्लीज़ अगर नॉलेज यहाँ से ली है तो प्लीज़ आप लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं दोस्तों, प्लीज़ धन्यवाद।